तो जहां खुश लेकिन अगर आपका जीवन साथी आपसे असंतुष्ट है तो क्यों है? क्यों आर्मान तोटकर बिखर रहे हैं? कभी सोचा है आपने? आज जन गिनत लोग अपने विवाहिक जीवन को आनंद में बनाने के लिए डॉक्टर S के जैन एवं डॉक्टर सारांश जैन से इलाज का लाव ले रहे हैं तो आप क्यों नहीं? दुनिया जहाने चाहे कितनी भी तरक्की क्यों ना कर ली हो? फिर भी आज सेक्स को एक हवा ही माना जाता है सेक्स से संबंदित समस्याओं पर शर्म और संकोच वश कोई खुलकर बात ही नहीं करता जिसकी वज़े से उसका जीवन दिनों दिन अधेरे में गिरता चला जाता है इस अंधेरे में उजाली की किरण बन कर आपकी सेक्स संबंदी समस्याओं का समधान करेंगे अंतरवास्तिये ख्याती प्राप्त योन रोग विशेशग्य डॉक्टर एस के जैन ये संचय करना ज्यान और सद्गों अपनाना और निज शरीर को तुम्हें खूब है स्वस्त बनाना डेकिये सिक्स एडुकेशन और यूर कोईरीज रोजान यून रोगों से मुक्ति मिली है जीवन में सुख शान्ति मिली है बर्लिंग्टन क्लिनिक याद रहेगी जिससे जीवन को नई दिशा मिली है डॉक्टर एस के जैन्स बर्लिंग्टन क्लिनिक लखनों से तो आप वाकिफी है जिवन के फिर एक नई शुरवार डॉक्टर एस के जैन के साथ नमस्कार स्वागत है आपका कारेकरम सेक्स एडुकेशन एंड यूर करीज में मैं हूँ असलम रजा आबिदी दोस्तों अगर किसी तस्वीर में रंग धंक से न बढ़ा जाये तो उसमें निखार नहीं आता उसकी खुबसूरती कम हो जाती है इसी तरह अगर किसी मिट्टी के घरे को धंक से न बनाया जाये तो उसका आकार बिगर जाता है धंक बहुत जरूरी है यानि शिक्षा हमें हमारे जीवन में सारी बातों की जनकाई दी जाती है लेकिन जब बात आती है सेक्स की तो इसको नजर अंदास कर दे जाता है हमारा ये कारिकरम कोशिश है एक कदम है कि समाज में फैल रही सेक्स से जुड़ी भ्रांतियों को हम दूर करें और सेक्स के बारे में एक सही एजुकेशन एक सही जानकारी इस कारिकरम के मदर्म से आप तक पचाएं और इस विशे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में है मरशूर साइको सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर S.K. जेन भारत के शीर्ष साइको सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर S.K. जेन आपने सन 1974 में लखनो विश्विद्याले से बैस्टर अफ आयरुवेदा विद मॉडर मेडिसिन एन सर्जरी की उपाधी प्राप्त की इसी के साथ आपने अपने टेलेंट और लगन के बल्बूते पर लंदन से MRSH जैसे प्रचिश्टे संस्था की सदस्ता प्राप्त की डॉक्टर S.K. जेन ने प्राचीन आयरुवेद पद्धती के साथ आधुनिक चिकिस्वा प्रणाली का मिश्रण करते हुए बर्लिंटन क्लीनिक प्राविट लिमिटेड की स्थाप न की इस क्लीनिक के द्वारट एक ही छट के नीचे प्राचीन और मॉडरन टेक्नोलोजी द्वारा आम लोगों को उनकी सेक समस्याओं से मुख्टी देते हैं और इस कारे में डॉक्टर जैन की साथ कंधे से कंधा मिला का साथ देती है उनकी मेनती वस्षेवा भावीरिस अश्टीन डॉक्टर जैन को इन्हे प्रयासों के कारण अनेक बार कई पत्रश्चित परसकारों से इस सम्मानित किया गया है डॉक्टर जैन के लंबे अनुभव का लाव लाखों लोगों ने लिया है और अब बारी है आपकी तो आईए स्वागत करते हैं मश्यूर साइको सेक्सोलोजिस डॉक्टर एस के जैन साब का डॉक्टर बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारिकरम सेक्स एडूकेशन एन यूर क्यारीज में राई डॉक्टर हमारे पूरवजों ने सेक्स शिक्षा के ओपर बहुत सारी पुस्तकों की रचना की है लेकिन आज भी समाज में सेक्स से चुड़ी काफी मिट्स हैं काफी ब्रहांतिया हैं जो आगे चलकर बिमारियों का रूप ले लेती हैं आज इनहीं ब्रहांतियों को मैं सवालों के रूप में आपके सामय रखूँगा अपने वीवर्स के और इसमें सबसे पहला सवाल है डॉक्स अब की ये जानना चाते हैं कि अगर किसी के यूटरिस में सूजन आ गई है और डॉक्टरों के अनुसार उसकी फिलोपिन ट्यूब भी बंद है तो क्या वो बिना आपरेशन के मा बन सकती है जबके इनके पती के सारे टेस्ट जो है वो नॉर्मल है अगर पती के टेस्ट नॉर्मल है तो मैं समझता हूँ कि पेशिंट को ही समझना चाहिए कि तेरे जी ग्रीन लाइट तेरे जी ग्रीन सिगनल और यदि कुछ डाक्टरों के मतानों साथ फैलोपिन की उस बंद है तो काफी समय से आईरवेट के अंदर इतनी अच्छी अच्छी दवाईया इन रोगों के उपचार के लिए हैं कि यदि समुचित महीने दो महीने इनकी चेकसा की जाए तो ये माँ बन सकती है और यदि टेस्ट नॉर्मल है तो फिर कोई दिकत बाली बात ही नहीं अगर किसी व्यक्ति के अंदर शुक्रानों की कमी हो जाए तो क्या आईरवेट के मादियम से इस कमी को दूर किया जा सकता है और ऐसे व्यक्ति क्या आगे चलकर संतान का सुख प्राप कर सकता है देखे जो इस्पर्म संबडी प्राप्लक्त होती है उसमें मेली दो तरह की बीमारिया देखी गई है एक होती है एजुस्पर्मिया जिसमें इस्पर्म बिलकुल नहीं होते हैं और दूसरी होती है ओलीगो जुस्पर्मिया जिसके अंदर पात्रा कुश होती है और कुश को बाईदा प्रोसेस आप इस्परमेटो जेनेसिस पूर्यूस किया जाता है और चुके इस साइन्स के अंदर काफी अच्छे ची दबाईयां हैं ऐसे काफी मरीश ठीक हुए हैं लिहाजा मैं इनको भी यह ज़रा दूँगा कि यदि ये आयरवेट के अनुसार समुचित चिकिस्सा करें तो हिट करन भी आउलाइट शुक्राणों की कमी कोई ऐसा बड़ा समस्या नहीं है मैं इसलिए कहरा हूँ कि अक्सर दिवारों पर इष्टिहार आपको मिल जाएंगे कि शुक्राणों की कमी एक बड़ा मिल तो लें कि उस चीज़ को इतना बहाचरा के जो है पेश के जाता है मैं इस पर भी जाऊँगा कि आप थोड़ा दर्शों को मर्ग दर्शन करते हैं देखे इस बात को पहले भी काफी कुछ इस प्रिस्टीजियस चैनल के माध्यम से बताया गया है कि आज की युग में नीम हकीम खत्रे जान बगरा की कमी नहीं है यह ना दियार सो मिन अबदा परसंस जो अपने को डॉक्टर लिखते हैं लेकिन उनके बास में कोई अथेंटिक डिगरी नहीं है किसी मेडिकल यूनिवस्टी की वो अपना कुछ दिवाल बाजी या इस्ताहर बाजी करते हैं लेकिन जो चिकसा पद्धरी अपने आप बहुती प्रतिष्टत तरीके से और अच्छे तरीके से उप्योग की जाती है मैंने देखा है मरियों में कामियाब है और काफी मरियों से ठीक होते है जी हाँ तो मैं आपको बता चाहूँगा यदि आपकी भी कोई समस्या है तो आप एक कौलिफाइड डॉक्टर के पास जाएं नीम हकीम खत्रय जान से बज़ें क्योंकि कोईक्स की आजकल जैसे डॉक्टर ने कहा कि कमी नहीं है और डॉक्टर बेक अगला सवाल है यह है कि अगर एक कोई व्यक्ति एक लंबे समय से मास्रबेशन कर रहा है तो क्या उसकी जो एरेक्शन पावर है क्या उसमें कोई कमी हो सकती है या खत्म हो सकती है और क्या ऐसा व्यक्ति शादी का सुक्स प्राप्ट कर सकता है क्योंकि ऐसे लोगों को डल लगता है कि पता नहीं यह शादी के बाद जो है वो अपनी पतनी को संतुश कर पाएंग या नहीं जैसे बेरे आपको बताया कि हस्त मैतुन कोई बीमारी नहीं है ये एक लट है और यदि अतिधिक मात्रा में की जाए तो ये बीमारी यू कैंसे के बीमारी पैदा कर सकती है लिहाजा इनको जहां तक इनके मन में ये भरांती है कि साइध इसे एरेक्शन कतम हो जाएगा या मै शादी का सुख नहीं उठा पाऊंगा ऐसा नहीं है ये शादी भी कर सकते हैं और इनको इरेक्शन पावर्ड भी मिलेगी हाँ इतना आवश्य है कि ये बाई दिवे चूंकि बिद्वान लोग कहते हैं कि एकसे साब आपने आवरीधिंग इजान फुल अती सरबत्र बर्ज हैं तो उसको दूर कर लेने में मैं समझता हूं कोई हार्ज नहीं है बात बाकी जारा चंता कि आवश्यक्ता रही है मतलब ये एक वहम है जो एक दिमाग में ये तो डल जाता है या फिर वोई वाली बात कि दोज़र से पढ़ पढ़ा के जहन में ओड़ लिया जाता है कि ये महस्टरबेशन कर रहा है तो कोई समस्या है आपके साब से ये कोई समस्या नहीं है जा इसको एक लिमिटिट मात्र हैं हमें सवाल पूछ सकते हैं और अभी हम यहाँ पर छोड़ सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बहुत जल लोटेंगे देखते रहे हैं सेक्स एड्युकेशन एन्योकरी इस कारेकरम में अपना सवाल रिकॉर्ड कराने के लिए हमारा फोन नमबर है 099-366-04444 इसी नम यदि आप डॉक्स आप से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं तो डॉक्स आप की लखनों की क्लिनिक का नमबर है 0522-4000-44444 आज की इस दुनिया में जब जंदगी बिखर रही है बेपनाह तमनाएं हर दिशा में भटक रही हैं आरजूएं बेकाबू हो रही हैं तब कहां हैं हमारे सबने कहां हैं हमारी सेहर जनाब इसी तसवर को सामने रखकर हम आप को मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी काम्याब शक्सियत से जिन्होंने सेक्स और जंदगी चाहत और सेहत को नई दिशा दी है जी हां हिंदुस्तान के मशुहूर साइको सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर S.K. जैर जिन्होंने बर्लिंटन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड विधान सभा मार्ग लखनौ को दिया एक नया आया बलकि पूरे भारतवर्ष और विदेशों से आये हुए मरीजों को अपनी यहन समस्याओं के लिए कामियाब इलाज पाने में न दूरी लगे न देवी आज हमारे यहां पूरे भारतवर्ष ये मरीज आते हैं और हम उन्हें वर्ट क्लास टीटमेंट देनी की कोशिश करते हैं साथ ही अनगनित मरीज पूरी तर से सटिसफाइड हो कर जाते हैं डॉक्टर नितिन रुग्यों की मेरीज कॉंसलिंग पर पुरा ध्यान देते हैं डॉक्टर जैन का सपना है सिक्स सम्बंधी समस्याओं के लिए बहतर इलाज का सही प्रवन्त और मरीजों का धोके बाजों और नीम हकीमों से इसी सपने का एक हकीकत रूप है सिक्स सम्बंधी किसी भी समस्याओं के विश्वस्निय एवं गोपनिय उपचार के सुभधा स्वेम डॉक्टर एसके जैन की देख रेख में यहाँ उपलब्ध है सेहत, सिक्स और सुखी जीवन की आस डॉक्टर एसके जैन का विश्वास अगर आपकी सेक्शुल जंदगी ठहर जाए तो डॉक्टर एसके जैन की क्लिनिक पर आप दस्तक दीजिए दर्वाजा खुलेगा और आप पाएंगे खुशियों का गुल्दस्ता लिए खड़ी है डॉक्टर एसके जैन की कुशल और क्वालिफाइड टी संपर करें बर्लिंटन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड बर्लिंटन क्रॉसिंग 28 अबलिक ए विधान सभामार लखनाओ आप फोन कर सकते हैं इस नंबर पर 0522 400 4444 हमारे मुबाइल नंबर है 09935 109999 और 09935 562999 हमारा इमेल आईडी है डॉक्टर इसके जैन सॉलूशन्स अड़रेट जीमेल डॉट कॉम इस कारेकरम में अपना सवाल रिकॉर्ड कराने के लिए हमारा फोन नंबर है 099366 04444 इसी नंबर पर आप हमें SMS भी कर सकते हैं हमारा इमेल का पता है डॉक्टर एसके जैन सॉलूशन्स अड़रेट ओफ जीमेल डॉट कॉम यदि आप डॉक्टर अप से सीधा संपर्ग करना चाते हैं तो डॉक्टर अप की लखनों की क्लिनिक का नंबर है 0522-400-4444 वेलकम बेट आप देख रहे हैं सेक्स एडुकेशन एन्यूर क्रेज़ और हमारे साथ मशूर साइको सेक्सोलोजिस डॉक्टर एसके जैन साथ आज के लिए हमारे स्टूडियो में है और जैसा मैंने ब्रेक पर जाने से पहले आप से कहा था कि अगर आपके मन में सेक्स से जुड़ी कोई भ्रांती है कोई मिस है या कोई समस्या है तो आप हमें जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं समस कर सकते हैं फोन कॉल भी कर सकते हैं ब्रेक पे जाने से पहले हम मास्टर बेशन से जुड़ी मित्स यानि ब्रहनती के बारे में बात कर रहे थे और डॉक्सरब आईए एक और हमारे पास सवाल है ये अधिकतर देखा गया कि बड़ती उमर में ऐसा देखा जाता है डॉक्सरब की एरेक्शन यानि तनाव जो है वो धीर धीरे कम होने लगता है लेकिन कई लोगों की ये समस्या है कि उन्होंने अपने से कम उमर की लड़की से शारी की हुई होती है और बड़ती उमर के कारण जो उनका जो सेक्सुल लाइफ है वो इतनी परफेक्ट नहीं होती वो उसको संतुष्टी परदान एक दूसरे को नहीं कर पाते हैं तो आप बताएए कि ऐसा कोई तरीका है अपलब्ध है कोई ऐसी मेडिसिन अपलब्ध है जिससे कि इस ऐसी समस्या है कि हज़बेट जो इवाइफ में एजगेब बहुत है जिसको कि हम दूर कर सके इस तरह की कोई मेडिसिन इस तरह कोई लाज आपके अर्वेद में या एलोपेट में है एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ताजे सर्वेक्षण हुए हैं या काफी इस बिसाइबे अनुसंधान हुआ है कि इस्तरी और पुरुष यानि पती और पत्नी के उम्र के फांसले की बीच में अमोमन दो चार साल का गैप होना चाहिए जिससे कि वो अपने मांसिक अस्तर पे सारी अस्तर पे एक दूसरे के पैरलल हों या कि बाइड वे एज ग्रूप जादा है तो बट नेचरल है कि एक पार्टनर तो उठान पे है और दूसरा पार्टनर डे बाई डे डिटूरेट हो रहा है तो मैं उसके लिए इनको सज़स्ट करूँगा एडवाइज करूँगा कि सेक्स और सक्सेज एक दूसरे से काफी कुछ यू समली चोली दामन का साथ है तो लिहाजा मतलब जहाओ यदि अच्छा सेक्स होगा तो जीवन में सक्सेज भी होगी और यदि सक्सेज है और यदि ये सक्सेज चाहते भी हैं तो इनको प्रापर किसी क्वालिफाइट सेक्सोलोजिस्ट है मिलके कॉंसरिंग करनी चाहिए अपनी बात को शेयर करना चाहिए बाई वेच के उनको एक प्रापर उसका चलीशन मिले और यदि वो कोशिश कर लेंगे तो मैं समझता हूँ कि भलाई एज डिफरेंस का गैप है लेकिन वो चीज मेंटेन हो सकती है दक्सर क्या लगता है आपको कि क्या ये एक उनके ये मांसिक इस्तिती है उनकी ऐसी को ऐसा सोचते है कि एज डिफरेंस है या एक प्रफॉर्मेंस का प्रेशर है जिसकी वज़से ये समस्या हो इसमें मतलब यहाओ वो सबसे में चीज तो यह है कि एक के अंदर मतलब यहाओ वो हार्मोन का प्रोड़क्शन जारी है और एक के अंदर जारी तो है लेकिन वो कुछ-कुछ कम हो रहा है एकॉर्डिंग टुदा एज डिफरेंस तो यह है कि यदि वो कोशिश करेंगे तो इसका कारण क्या है और यह कहते हैं कि जबकि इनके सारे टेस्ट जो है नॉर्मल हो रहा है ऐसे में गरत फैमी लोगों के बीच में पहली हुई है कि इंटर कोस टाइम जो है वो कम होने के कारण संतान नहीं होती तो कि यह सच है ऐसा नहीं है अगर इंटर कोस टाइम कम भी है तो भी जहां तक मैंने देखा है कि मतलब इशू होने हम कोई प्रॉबलम नहीं होती है मतलब भी इंटर्टोस टाइम का इससे कोई इलेशन असर नहीं है इसके लिए I will suggest कि मतलब यह वो अपने वाइफ को यह किसी प्रॉपर गाईने को रिजिस्ट से मतलब यह वो मिल के सलाल हैं और यह खुद किसी भी अच्छे फिजिशन के पास डॉक्टर के पास जाके और यह जो उसे कॉंसल करते हैं अपनी बात को रखते हैं उसके सामने के साथ मेरे टेस्ट नॉर्मल हैं तो आई थिंक मतलब यह हुए क्वालिफाइड डॉक्टर बिल केंडी डिटेक्ट जिया हैं इसके पहले आपको एक बात बजा दूँक मेरे पास काफी कापल साते हैं और जब उनको प्रॉपर कॉंसल किया जाता है तो उनमें प्रॉब्लम मिल जाती हैं और दे कैन बी ऑल जा रही हो जड़ा जाए हुग यह जड़ा वाइन का सेवन करते हैं ज़्यारा स्मोक करते हैं तो देयाट सो दिखिन अदरकी जो आपकी जिजड़ाइड जो खत्म कीजे दूर कीजे निक लिए गात कीज़िये और ज़ुर आपकी शमज़ान होगा और जरूर अग्ला सवा अगर है तो ऐसा क्यों होता है और यह किस तरह दूर किया जो सकता है देखिए क्वेश्चन आपका जरों ने भी पूछा है यह बहुती अच्छा है और मैं इसके बारे में केभल इतना ही कहना चाहूंगा कि बैसे तो इनकी डिपोर्ट्स को देखना बहुती आवश्चक है कि एक्च्छली प्रॉब्लम किस पॉइन को लेके है लेकिन जो अधिकांस्ता मेरे पास में मरीज आते हैं मैंने देखा है कि जो लोग बच्पन की नासमझी में कुछ ज़रों से ज़्यादा अपने मतब वीर को सीमन को डिशार्च कर देते हैं कहीं पर पढ़ लिया किताब में कहीं पर सुन लिया कि हस मैं तो नुकसान दायक नहीं है और दिन पर में छेचे आट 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 सो में याद टाइम्स कर रहे हैं बट नैचुरल है कि उनमें आगे चलके लैक अफ सीमन यानि सीमन की कमी हो जाती है और जब सीमन ही नहीं होगा तो वीरबात कैसे होगा अचा दियर आर आल्टो सो में अब दे डिजन्स के मतब हो सकता है कि बहुत ज़दा उसमें कंसंट्रेशन इतनी ज़दा हो इस पोजिशन कैन भी कि दे रहा है ब्लैक अफ सीमन की साब भी डिश्यार्जी नहीं होता है तो ज़दी नहीं होगा परिशान नहीं होगा लगके अपना मतलब यहाओ वो किसी भी फीजिशन से अपना प्रॉपर वे में इसके लिए कौंसल करें एटवाइच करें और डॉक साब इस जवाब के साथ आज के आपिसोड का भी समछी आसमात हो रहा है डॉक साब भहुत धनेवाद बहुत ही मेहत्तरूर जान करी आपने दर्शकों को दी डॉक साब हर दूसरा तीसरा वेक्ती किसी सना किसी وجہ से किसी ना किसी भ्रांती की वज़ से, किसी ना किसी मिट्स की वज़ से, बिमारी की तरफ बढ़ता जा रहा है तो चलते चलते पर चाहूँगा कि ऐसे लोग के लिए जो कि अंदर ही अंदर अपनी समस्याँ को या मैं कहूँगा अपने मित्स को रखते हैं उनके लिए आप कुछ कहना चाहेंगे जी मैं आपने प्यारे दर्सकों से केबल इतना ही गुजारिश करूँगा कहूँगा कि किसी भी भ्रांती में आप ना पढ़े समुचित जानकारी दखिए और समय समय पे जीवर्म में एक्साइज कीजिए कुछ बयायाम कीजिए बैलेंस टाइट लिजे और अंक में इतना ही गौँगा के संचै करना ग्यान और सद्गों अपनाना संचे करना ग्यान और सद्गों अपनाना और निज़ सरीर को तुम्हे खूब है स्वस्त बनाना तो आप अपने सरीर को स्वस्त बनाएं जिन्दगी में काम्याबी के सिखर क्यों तरक्की करें मेरी सुपक्रामना है आपके साथ अपने सेक्स के बादे में इतनी जानकारी देकर वाकरी हमारे दर्श्वों को बहुत एजूकेट किया और दर्श्वों आपको अगर समस्या है तो अपने अंदर मत रखिये बहार आईए हमारे ये कालिकरम है एक प्रेटफॉर्म है अपने किसी विश्वेश्व के से मिली है या आप चाहते हैं कि इस कालिकरम में अपनी समस्या को शेयर करें तो आप हमें कॉन्टेक कर सकते हैं फोन कर सकते हैं एमेल कर सकते हैं हम आपका अगर चाहेंगे तो नाम और पता गुप रखेंगे आज की इस दुनिया में जब जिन्दगी बिखर रही है बेपना तमन्नाएं हर दिशाम भटक रही है आज़ू में बेकाबू हो रही है तब कहां है हम, कहां है हमारे सपने, कहां है हमारे सेह ये तलाश सिर्फ मेरी नहीं, आपकी, हम सब की है इस तलाश में मनजिलें कम भटका हो ज्यादा है तो कैसे मिले मनजिलों का पता? कैसे सवाने इस जिन्दगी को? कैसे जवानी दें नए रूप में योवन को? जनाब, इसी तसवर को सामने रखकर, हम आप से मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी काम्याब शख्सियत से, जिन्होंने सेक्स और जिन्दगी, चाहत और सेहत को नई दिशा दिये डॉक्टर S.K. जैन, हिंदुस्तान के मशूर साइको सेक्सोलोजिस डॉक्टर S.K. जैन, एक खांदानी डॉक्टर ही थी आयरविदिक, एवम एलोपेथी, दोनों विधाओं के एक काम्याब और क्वालिफाइड डॉक्टर है आपने सन 1994 में लखनोव विश्विद्याले से बैसलर ओफ एविदा विद मॉडल मेडिसिन एंज सरजरी की उपाजी प्राप्त की इसी के साथ आपने अपने टैलेंट और लगन के बलबुते पर लंदन से MR.S. जैसी प्रतिष्टे संस्था की सदस्थिता प्राप्त की तमाश बीनों से आपको बाखबर करने नीम हकीम खतरा जान से आपका दामन बचाने और आपको सिहत मंद बनाए रखने के लिए सही सेक्स का खुबसूरत और आसान रास्ता दिखाने डॉक्टर एसकी जैन अपने बर्लिंग्टन क्लिनिक ब्राइबिट लिमिटेट के जरिये आप तर पहुँच रहे हैं इस क्लिनिक के द्वारा डॉक्टर जैन एक ही छट के नीचे प्राचीन और मॉडर्न टेक्नलोजी द्वारा आम लोगों को उनकी सेक्स समर्ष्याओं से मुक्ति देते हैं डॉक्टर जैन के पीछे मेहनतों का एक लंबा और खुपसुरा सिलसला है और इसे सिलसले को आगे बढ़ा रहे हैं उनके होनहार बेटे डॉक्टर सारांश जैन और उनकी समर्पिटीन सेक्स से जुली हर छोटी बड़ी समस्याओं का कॉंफिटेंशल इलाज करने में जिन्दगी को सिहत मंद बनाने में डॉक्टर एस के जैन को महारत हासिन है सबसे महत्यपूर हमाई लिए यह है कि जो भी पेशेंट्स आते हैं यहांपे उनकी बाते हमारे और पेशेंट्स के बीच में ही रहनी चाहिए तो उसका हम पूरा ध्यान रखते हैं इवन जो उनके रिकॉर्स हमाई पास रहते हैं वो भी पूरी तरीके से कॉंफिटेंशल लखे जाते हैं और जो पेशेंट्स को जो कार्ड हम रिजिस्टेशन कार्ड जो इशू करते हैं उसमें भी कुछ नाम नहीं रहता है उसमें क्यों रिजिस्टेशन कोड रहता है रूबर होते हैं डॉक्टर एस के जैन से सबसे जादा गलत फैमिया आज सेक्सुल प्रॉब्लम्स के साथ जोड़ी हुई है और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यह है कि लोग प्रॉब्लम्स होते हुए भी उसे नहीं मानते या यूँ कह लीजिए कि अपने को एक्सपेस नहीं कर पाते है या सर्म संगोश पस अपनी बात कहने ही पाते है या साइड उसे अपनी एगो से चोड़ने रगते है आयरुवेदिक दवाओं के साथ साथ सामान ने व्यायाम से लोगों को चुश्ति फूरती देते हैं बल्लिंटन क्लीनिक प्राईबेट लिम्टेट अपने मरीजों को प्री एंड पोस्ट एजुकेट भी करती है और हम लोग दबाईयों को केवल मैनिफेक्चर ही नहीं करते बलके उनको अपनी मैनिफेक्चरिंग यूनिट में उनको ग्रो करते हैं, उगाते हैं उसके बाद अपनी लेबोटरी में उनकी पूरी चार्च पाताल करके उन दबाईयों का निर्मा करते हैं और उसे अपनी मरीजों की सेवा के लिए उप्लब्द करा समाज में सेक्स संबंदे तकलीफों से लोगों को मुक्त कर उन्हें आनंद दायक जीवान दोगाने के लिए डॉक्टर एस के जैन को दुनिया के कई प्रतिष्टे को और शीष्ट प्रुसकारों से नवाज गया है इनके अलावा भी आपको देश विदेश के अनेक प्रतिष्टित सम्मानों से अलंकृत किया गया है हम तो बस इतना ही कहेंगे कि आप डॉक्टर एस के जैन के अनुभवों का लाब उठाएं और सक्सेस्फुली पर सेक्सफुली जिन्दगी जीएं समझदारी से होश्यारी से अगर आप डॉक्टर इसके जैन से समपर करना चाहते हैं तो हमारा पता है बर्लिंटन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड बर्लिंटन क्रॉसिंग 28-A विदान सभामार लखनाओ आप फोन कर सकते हैं इस नंबर पर हमारे मुबाइल नंबर है हमारा इमेल आइडी है इस कारेकरम में अपना सवाल रिकॉर्ड कराने के लिए हमारा फोन नंबर है इसी नंबर पर आप हमें SMS भी कर सकते हैं हमारा इमेल का पता है यदि आप डॉक्सअब से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं तो डॉक्सअब की लखनों की किलिंग का नंबर है 0522-400-4444 दोस्तों आपने जाना डॉक्टर एस के जन के बारे में आज बच इतना ही इस एपिसोड में कल अगले एपिसोड में आपकी और समस्याओं के साथ हाजिर होंगे देखते रहिए Sex Education and Your Queries जिन्दगी के कल के वे हसीन पल बने रहेंगे आज और बने रहेंगे कल जीवन के फिर एक नई शुरवार डॉक्टर एस के जैन के साथ आप खुश तो जहां खुश लेकिन अगर आपका जीवन साथी आपसे असंतुष्ट है तो क्यों है क्यों अर्मान तोटकर बिखर रहे हैं कभी सोचा है आपने आज अनकनत लोग अपने विवाहिक जीवन को अनंद में बनाने के लिए डॉक्टर एस के जैन एवं डॉक्टर सारांश जैन से इलाज का लाब ले रहे हैं तो आप क्यों नहीं ये है एबीपी न्यूज निटवर्क और आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज आपको रखे आगे